मैं हूं prashant dhawan. Now recently आपने देखा होगा, नहीं देखा तो मैं आपको बता देता हूं, बहुत सारे आर्टिकल्स पब्लिश हुए हैं INS Jatayu के बारे में, भारतीय नौसेना का नया नेवल बेस जो हम lakshadweep में बनाएंगे। एक्चुअली काफ़ी हद तक इसकी कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो चुकी है, इसको बहुत ही जल्द कमीशन कर दिया जाएगा। मोस्ट प्रोबेबली राजनाथ सिंह जी इसको कमीशन कर देंगे। इसके जो ऑपरेशंस हैं ये बताया जा रहा है अगले हफ्ते से स्टार्ट होने वाले हैं। एक गेम चेंजिंग मूव है इंडिया के लिए इन lakshadweep. और यहाँ पे आप नोटिस कर पाओगे जो भी आर्टिकल्स इस पर पब्लिश हुए हैं ना, वहां पर प्रिडोमिनेंटली ये कहा जा रहा है कि ये इंडिया का चेकमेट है टू Maldives. Maldives जो आज के समय एक बहुत ज़्यादा प्रो चाइना गवर्नमेंट द्वारा लेड किया जा रहा है, तो उसे प्रॉपरली इंडिया चेकमेट कर सकता है इस नए नेवल बेस से। ना मुझे पता है कि यहाँ पे आप में से कुछ लोग एक क्वेश्चन रेज कर सकते हैं कि lakshadweep जहाँ पे आबादी वैसे ही इतनी कम है, क्या वहाँ पर एक military base, एक नेवल बेस बनाना ठीक होगा? ये मैं थोड़ा सा आपको समझा देता हूँ ताकि आपको चिंता ना हो। ना यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे ये है एशिया का मैप और ये है हमारा प्यारा भारत, और मैं यहाँ पर जूम इन कर रहा हूँ lakshadweep टापुओं की तरफ। नाउ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात आपको बताऊं, ये यहाँ पे है जी भारत के lakshadweep टापू और नीचे यहाँ पे शुरू हो जाता है Maldives. अगर हम डिस्टेंस की बात करें ना कि Maldives और lakshadweep में डिस्टेंस कितना है, तो किलोमीटर्स में ये हो गया रफली 754 किलोमीटर। जी हाँ, 750 किलोमीटर के आसपास का ही डिस्टेंस है बिटवीन lakshadweep एंड Maldives. तो lakshadweep पर ना प्रॉपर मिलिट्री बेसिस बनाना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और देखो lakshadweep में जब भी हम कुछ भी करने की सोचते हैं, चाहे यहाँ पर टूरिज्म को इम्प्रूव करने की कोशिश करते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करने की बात करते हैं, तब एक क्वेश्चन सामने आता है, इकोलॉजी का क्या, एनवायरनमेंट का क्या, क्या हम lakshadweep का जो इकोसिस्टम है इसे खराब तो नहीं कर देंगे? अगर हम military base यहाँ पे बनाते हैं तो इसका इम्पैक्ट क्या होगा? देखो मैं यहाँ पे आपको इस बात की एश्योरेंस दे दूं कि lakshadweep में भारत के ऑलरेडी 4 मिलिट्री बेसेस हैं, अब हम पांचवा कमीशन करने की बात कर रहे हैं। अब यहाँ पे आपका क्वेश्चन आएगा, चलो ठीक है, फिर हम इतना ज़्यादा इसके बारे में चर्चा क्यों कर रहे हैं, जो ये नया military base बनेगा इसको लेकर इतनी एक्साइटमेंट क्यों है? देखो एक्साइटमेंट इसलिए है क्योंकि यहाँ पर मिनिकॉय की बात की जा रही है। आप यहाँ पे देख पाओगे जो चारों नेवल स्टेशंस इंडिया के हैं lakshadweep टापुओं पर, इनकी लिस्ट आपको दिख जाएगी। आईएनएस द्वीप रक्षक है, आईएनएस अनुरोध है, आईएनएस बित्रा है, और मैं कहूँगा सबसे इंपॉर्टेंट और क्रूशल है इनमें से आईएनएस मिनिकॉय। एक बार आपको ना मैप में इस बहुत ही इंपॉर्टेंट टापू की लोकेशन बताता हूँ, फिर आप समझ पाएंगे कि यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नेवल बेस बनाना, एक्स्ट्रा नेवल बेस बनाना कितना इंपॉर्टेंट है। क्योंकि वैसे हमारा एक फॉरवर्ड ऑपरेटिंग बेस मिनिकॉय पे ऑलरेडी था, मगर एक प्रॉपर नेवल स्टेशन जहां पर हम हेलीकॉप्टर्स भी डिप्लॉय कर पाएं, नेवी के और बहुत सारी वॉरशिप डिप्लॉय कर पाएं, ये अभी तक हमारे पास नहीं था, ये चीज़ बदलने वाली है। क्योंकि यहाँ पे आप अगर मैप पे फोकस करोगे ना तो आप नोट कर पाओगे सबसे सदर्न मोस्ट जो टापू है lakshadweep का, जो बाकी एटोल से काफ़ी दूर है, यहाँ पे आप देख पाओगे ये आपको एटोल मिल जाएगा। हम वैसे जनरल लैंग्वेज में आइलैंड कहते हैं, बट अगर हम एक करेक्ट टर्मिनोलॉजी का इस्तेमाल करें तो ये एक एटोल है। ये है मिनिकॉय आइलैंड। बहुत ही ज़्यादा सुंदर एटोल है। अगर हम देखें ऐसा लगता है कि बस परफेक्टली इसको बिल्ड किया है नेचर ने, मगर जियोपॉलिटिकली ये इंडिया के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप नोट करोगे कि यहाँ पे थोड़ा बहुत इंफ्रास्ट्रक्चर ऑलरेडी बिल्ट है, आबादी यहाँ पर बहुत ज़्यादा कम है, मगर इस एटोल की सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस ये है कि ये Maldives के बहुत ही ज़्यादा करीब है। तो कल को अगर हमें एक नेवल पर्सपेक्टिव से Maldives पे प्रॉपर नज़र रखनी है कि यहाँ पर क्या हो रहा है, चाइना यहाँ पे क्या कर रहा है, तो उसके लिए मिनिकॉय आइलैंड हमारे लिए क्रिटिकल रहने वाला है। और अगर यहाँ पे आपका सवाल है वेट चाइना क्या कर रहा है Maldives में, रिसेंटली देखिए काफ़ी चिंताजनक डेवलपमेंट सामने आई है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आप देख पाएंगे इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने कैटेगोरिकली ये कहा है कि Maldives बड़े खतरे में है, एक बड़े डेट क्राइसिस में Maldives आ सकता है, क्योंकि लगातार ये चाइना से बड़े स्केल पर उधार उठा रहे हैं। यहाँ पे आप देख पाएंगे, और ये न्यूज़ ऐसा नहीं है कि इंडिया स्पेसिफिक है, ये आईएमएफ की स्टेटमेंट है, इंटरनेशनल मीडिया ने इसको एक्सटेंसिवली कवर किया है और ये इंडिया के लिए एक बहुत ही ज़्यादा चिंता की बात है, क्योंकि Maldives में देखिए अभी मोहम्मद मुइज़ू पावर में है। अब इन द फ्यूचर ये पावर में रहे या ना रहे, कल को मान लो एक ऐसी सरकार भी पावर में आती है जो काफ़ी हद तक न्यूट्रल हो इंडिया चाइना के बीच में, मगर जो डेट अभी के लिए मुइज़ू ओढ़ लेंगे वो आने वाली सरकारों को भी झेलना होगा और कहीं ना कहीं इससे Maldives हमेशा झुका रहेगा इन फ्रंट ऑफ चाइना। तो ये एक लॉन्ग टर्म डैमेज की हम बात कर रहे हैं जो आने वाले इलेक्शन से भी सॉल्व नहीं हो पाएगा। दूसरा इशू ये भी है कि चाइना ने अपनी डेड पावर का यूज करके ऑलरेडी अपनी जो सो कॉल्ड रिसर्च शिप्स हैं, जो रिसेंटली श्रीलंका ने कह दिया था कि अब इन्हें ये रिसीव नहीं करेंगे, चाइना की और रिसर्च शिप्स श्रीलंका में नहीं आएंगी, अब इन चाइना की रिसर्च शिप्स को एक नई जगह मिल गई है डॉक करने के लिए, ये है Maldives. हाल ही में चाइना की रिसर्च वेसल ने Maldives में डॉक किया और ऑब्वियसली indian navy प्रॉपरली इस बात को लेकर अवेयर थी। और अगर यहाँ पे आपका क्वेश्चन ये है कि कई महीनों पहले हमने वो सुना था कि इंडियन मिलिट्री को मुइज़ू चाहते हैं कि बिल्कुल रिमूव कर दिया जाए Maldives से, उसका क्या हुआ? देखिए उसका प्रोसेस भी स्टार्ट हो चुका है। आपको याद होगा मुइज़ू ने मार्च को लेकर डेडलाइन की बात करी थी कि मार्च तक इंडियन मिलिट्री हट जानी चाहिए फ्रॉम Maldives. तो इंडिया ने देखिए जो मिलिट्री पर्सनल थे उनको रिप्लेस करना स्टार्ट कर दिया है सिविलियन से, क्योंकि आज भी बहुत सारा infrastructure, transport, aircraft India provide करता है Maldives को, कई एयरप्लेन्स हैं, उसके अलावा कई शिप्स हैं, तो उनकी एक्सपर्टीज़ के लिए इनको कहीं ना कहीं इंडियंस की हेल्प तो चाहिए होगी। तो अब सिविलियंस इंडिया की तरफ से जाएंगे Maldives में हेल्प करने के लिए, मिलिट्री बिल्कुल रिप्लेस कर दी जा रही है। तो ये एक हिस्टोरिक चेंज है, कई दशकों बाद ये बदलाव हमको देखने को मिल रहा है। तो ऑब्वियस सी बात है, कहीं ना कहीं हमें एक इंपॉर्टेंट military base कमीशन करना ही था और बहुत ही जल्द हम इसको कर देंगे। कोई Maldives पे अटैक वगैरह की बात कोई नहीं हो रही। This is simply to be vigilant. आप जटायु का जो रोल देखोगे रामायण में, जटायु वॉज वेरी विजिलेंट कि आसपास क्या हो रहा है, क्या डेवलपमेंट्स हो रही है, जटायु को पता होता था। तो इसी तरीके से INS Jatayu बहुत ही ज़्यादा क्रूशल साबित होगा भारत के लिए। तो कुछ ही दिनों बाद इस टॉपिक से रिलेटेड और न्यूज़ भी सामने आएगी। मोस्ट प्रॉब्ली भारतीय नौसेना इस टॉपिक पर एक खुद की भी जो वीडियो है वो रिलीज करेंगे ऑन एक्स नेटवर्क या फिर अपने यूट्यूब चैनल पर। तो उस पर बाद में मैं आपके लिए एक अपडेटेड वीडियो ले आऊंगा। For the time being this is the end of this video. Thank you for listening and as always may the gods watch over you.